हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे Worksheet 87 की, जो कि इलेवेंथ ऑफ फरवरी के लिए जारी किया गया है। ये Class 10th की Science सब्जेक्ट से रिलेटेड वर्कशीट है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। बच्चों, today we are going to study about magnetic effect of current in our revision worksheet. तो चलिए बच्चों, देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि आज की वर्कशीट में आपके लिए क्या खास है और आज की वर्कशीट आपको क्या बताना चाहती है। तो बच्चों, जब हम बात करते हैं मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट की, तो सबसे पहले बात आती है ना और नाम आता है माइकल फैराडे का, जो कि एक एक्सपेरिमेंटल फिजिक्स थे जिन्होंने डेवलप किया था जो लॉ थे इलेक्ट्रोलाइसिस के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से रिलेटेड। ठीक है बच्चों, अब इसमें सबसे पहले बात आती है आपकी एक इंस्ट्रूमेंट है जिसका नाम है गैल्वेनोमीटर। तो गैल्वेनोमीटर क्या करता है, ये एक इंस्ट्रूमेंट है, an instrument that can detect the presence of current in a circuit is called galvanometer. अब क्योंकि बात हो रही है मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट की, तो सबसे पहले बात आती है आप लोगों के मैग्नेट और मैग्नेटिक की प्रॉपर्टीज की। तो मैग्नेट और उसकी प्रॉपर्टीज क्या कहती है बच्चों, कि like poles attract each other, sorry like pole repel each other and unlike pole attract each other, और magnetic field lines do not interact each other, यानी एक दूसरे को कभी क्रॉस नहीं करती हैं बच्चों। अच्छा, जब हम इतनी चीज़ों की बात कर रहे हैं मैग्नेट के बारे में, तो फिर आती है इसकी कुछ एप्लीकेशंस बेसिक बच्चों। अब बेसिक बेसिक एप्लीकेशन में एक आता है आपका सोलेनॉइड, ठीक है बच्चों, दूसरा आता है आपका मोटर, और तीसरा आता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेट। ठीक है, सबसे पहले बात कर लेते हैं सोलेनॉइड। सोलेनॉइड और इलेक्ट्रोमैग्नेट जो है वो लगभग एक जैसा ही लगेगा आपको जब आप पढ़ोगे। तो बेसिक वे में क्योंकि रिवीजन कर रहे हैं, बेसिक वे में पढ़ेंगे। सो सोलेनॉइड क्या है, many turns of insulated copper wire wrapped, यानी कि जब एक पाइप जैसी उस पर बहुत सारे इंसुलेटेड कॉपर के वायर हम लगा दें तो उसे क्या करते हैं हम, सोलेनॉइड कहते हैं बच्चों। और इलेक्ट्रोमैग्नेट में क्या करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट में इसी तरह की एक जो फिगर होती है उसमें जो अंदर और बाहर मैग्नेट को करते हैं तो जनरेट होती है क्या, कुछ पावर। ठीक है, अब मेन बच जाता फंडा आपका किस चीज़ का, इलेक्ट्रिक मोटर का। तो इलेक्ट्रिक मोटर क्या है, a device that converts electro electrical energy into mechanical energy. अब ये करता कैसे है, when a rectangular coil is placed in a magnetic field and a current is passed through it, it, uh, force act on it The coil which rotate it continuously with the rotation of coil the shaft attached to it rotates. यानी कि जब हम मैग्नेटिक फील्ड में रखिए कॉइल पे थोड़ा सा करंट पास करते हैं तो क्या करता है, वो फोर्स लगती है उसमें और वो कंटिन्यूसली रोटेट करना शुरू कर देता है। ठीक है, इसे ही हम इलेक्ट्रिक मोटर कहते हैं। और ये क्या करता है, डिवाइस है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ठीक है, अब कुछ बेसिक रूल्स हैं जिसकी वजह से हमें पता चलता है कि करंट की चीज़ क्या है और फोर्स की चीज़ क्या है, फील्ड क्या है, मैग्नेटिक मोशन किस तरफ हो रहा है। ये सब चीज़ों को हम मतलब बेसिक बेसिक चीज़ों को हम पता करने के लिए कुछ हम रूल्स को फॉलो करते हैं जो कि हमारे किस में बताते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट में, मोटर में और सोलेनॉइड में हमारे काम आते हैं। ठीक है, अब इसमें सबसे बेसिक रूल जो आता है वो आता है आपका right hand thumb rule. Right hand thumb rule क्या करता है, अगर कोई कंडक्टर में करंट कैरिंग है, यानी इस डायरेक्शन में अगर करंट बह रहा है तो उसकी जो डायरेक्शन होती है वो इस तरह की होती है और उसे शो करने के लिए हम क्या करते हैं, राइट हैंड थंब रूल को यूज़ करते हैं। इसी तरीके से आपके दो और रूल हैं बच्चों, पहला है आपका फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल और दूसरा है Fleming right hand rule. Fleming left hand rule use होता है इलेक्ट्रिकल मोटर में आपका, और फ्लेमिंग राइट हैंड रूल होता है आपका यूज़ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में। यानी कि जब आप इस तरीके से फिंगर्स को रखते हैं तो एक क्या दिखाएगा, आपकी डायरेक्शन को बताएगा, मैग्नेटिक फील्ड को बताएगा, करंट को बताएगा, यानी मूवमेंट बताएगा, ये सब चीज़ें बताएगा। ठीक है, वैसे ही ऊपर की साइड में फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में बताएगा। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये तो बात हुई आपकी वर्कशीट की। अब जरा क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन आंसर में पहला क्वेश्चन आपका, which rule is applicable to the following. तो पहला आपका to show the direction of magnetic field lines, तो उसके लिए हम कौन सा यूज़ करते हैं बच्चों, उसके लिए हम यूज़ करते हैं राइट हैंड थंब रूल। फिर है इलेक्ट्रिकल मोटर और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, इनके लिए कौन कौन सा यूज़ करते हैं, तो इलेक्ट्रिकल मोटर के लिए हम यूज़ करते हैं फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, और फ्लेमिंग राइट हैंड रूल किसके लिए यूज़ करते हैं हम, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के लिए यूज़ करते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, यही आपका आंसर है इसमें। अगला क्वेश्चन है बच्चों आपका question number two, what is galvanometer. तो गैल्वेनोमीटर क्या है, अभी हमने पढ़ा था थोड़ी देर पहले, an instrument that can detect the presence of a current in a circuit is called galvanometer. यही आपका आंसर है बच्चों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, on what principle an electric motor works. तो it works on the principle किसके बच्चों, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। ठीक है, इस प्रिंसिपल पे ही ये काम करता है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये होगी आपकी वर्कशीट कंप्लीट, और वीडियो भी आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.